नमस्ते दोस्तों सारे Reliant Geo के प्लान हुए महेंगे अगर आप नया Reliant Geo Sim काड़ खरीदना चाते हो तो इस बात का ज़रूर ध्यान लगें कि Reliant Geo 4G टैरिप प्लान में बदलाओ किये गये है जी यहाँ Reliant Geo 4G लॉंच हुआ था तो बहुत सारे Reliant Geo प्रेविव ओफर welcome ओफर हमें मिन गए थे और आखिर में हमें की तरफ से जिए दन दन धन ओफर दिए गए थे जो कि ति पता है रिलाइब के दनES नहीई प्लाइन नहीं मिलेगा जी हां आपको GEO SIM PLAN को सिलेक्ट करना होगा अगर आप नए GEO users हो आपने Reliance GEO SIM खरीदा है आपने स्मार्टफोन के लिए तो फिर आपको फर्स टायम रिचार्च पे दन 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 ओफर मिलेगा जी लेकिन इसके लिए आपको Reliance GEO PRIME membership लेनी पड़ेगी अगर आपका Reliance Geo Plan दन दना दन ओफर खतम होगा तो उसके बाद आपको regular Reliance Geo 4G Prepaid और Postpaid Terry Plan के हिसाब से Reliance Geo Prepaid Plan और Reliance Geo Postpaid Plan लेने होगे जी, Reliance Geo ने अपने Plan 309 से लेके 9999 प्लाइन तक हर प्लाइन के internet नेट प्लाइन में बदलाव कर दिये गए इसके लिए मैंने आपको Reliance Geo website पर ले जाके सारी बाते बताऊंगा जी यहां दोस्तों तो चलिए हम Reliance Geo के website पर जाते हैं और मैं आपको दिखा देता हूँ कि Reliance Geo ने अपने plans में क्या changes किये हैं जी तो चलिए दोस्तों जैसे आप Reliance Geo के website में जाओगे यहां पर देखिए आपको सबसे पहले Reliance Geo दन दना दन offer दिखेगा जी यहां दोस्तों और यहां पर आपको message आया उनको यह plan दुबारा नहीं मिलेगा उनके लिए अलग से recharge करना पड़ेगा चलिए हम देखते कि Reliance Geo ने नए plans क्या launch किये तो हम यहां पर plans में जाएंगे जैसे हम plans में जाएगे यहां पर आपके सामने सारे plans आएंगे जीओ प्राइम मेंबर्स के लिए दोस्तों यहां पर देखें 1949 जो भी plans से इसमें कुछ भी changes नहीं की है 149 रुपीज तक जी मतलब 1949 96 149 plans में वही मिलेगा जो पहले मिलता था जीओ प्राइम मेंबर्स को जी और देखें यहां पर 309 के plan पर हम जैसे क्लिक करेंगे यहां पर first recharge unlimited और उसके लिए 84 GB मिल रहा है मतलब कि जैसे मैंने बताया कि जो भी नया यूजर होगा वो अगर रिलाइंच जीओ प्राइम मेंबर्शिप लेता है और रिलाइंच जीओ का दन दन ओफर लेता हूं उससे 84 GB का plan मिल जाएगा 84 GB और वो भी 84 दिन के लिए 84 days के लिए validity आपको subsequent recharge मारना है जिसमें कि आपको सिर्फ और 28 दिन के लिए 1 GB per day का data मिलेगा और वो भी उसकी validity भी 28 days की होगी 28 days के बाद आपको दुबारा 309 का recharge मारना पड़ेगा जी हां दोस्तों इसलिए मैं बता रहा था कि रिलाइंच जीओ ने अपने plans को महंगे बना दिये जी दोस्तों ऐसे ही आप 309, 509, 999, 499, 999 इसमें कोई भी plans को आप देख लीचे तो इसमें आपको subsequent recharge दिया गया है जिसमें उसमें डाटा को कम कर दिया है और validity भी कम कर दिये जी दोस्तों यह हुई बात prepared के और pushpad की भई बात करें तो देखिए यहाँ पे 309 के लिए साइकल का था 90 GB दे रहे थे हमें डाटा जो कि थी मन्त के लिए था और सेकंड बिलिंग साइकल पर सब्सक्वेंट साइकल पर आपको सिर्फ 30 GB मिल रहा है वो भी वन मन्त के लिए मतलब यहाँ पर आप बोल सकते हो कि रिलाइंच जियो ने अपने सारे प्लान्स मेंगे कर दिये और डिनरी जो भी हमें याटेल वोडा फून दे रहे थे वैसे रिलाइंच जियो ने भी अपने प्लान बना दिये आप निचे देख सकते हो तो यहाँ पर एक टिप भी दी गई है फर्स रिचार्ज बेनिफिट प्रिप नई मिलेगा उनको जो भी सब्सक्वेंट्र रिचार्ज होगे वहीं मिलेगा जी दोस्तों यह था में आप आज का वीडियो जी मैंशो के प्रिपेड और एन्जियो के पूश्पेड प्लाइंच कैसे महंगे हो गए आपके लिए बता दिया है तो दोस्तों अगर काड़ को जी यहां दोस्तों तो यह था मेरा आज का वीडियो अगर आपको पसंद आए होगा तो ज़रूर लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और हां दोस्तों ठेंक्यू पर वाचिंग माई वीडियो बाइबाई से यू टेक क्यार